नमस्कार आप देख रहे हैं वोईस ओफ इंडिया आपके साथ मैं जोती वर्मा खबर दिल्ली से आज बीजेपी आकाली दल के विधायक मंजिन्दर सिंग सिर्षा, विजेंदरु गुपता और जगदीश परधान डिल्ली के अलजी अनिल बैजल के पास ग्यापन लेकर पहुँचे कि जहां एक तरफ पहले भी वक्फ बोर्ड के चेर्मेन बनकर अमानतुल्ला खान ने काफी वित्याई अनिमित्ताएं की थी जिसको केजरिवाल ने खुद कबूल किया था इसके बावजूद दिल्ली की आप सरकार ने एक बार फिर अमानतुल्ला को वक्फ बोर्ड का चेर्मेन बनाया है आई ये सुनते हैं मंजीद नर्शिंग शिर्शा को हमने बताया उनको कि किस्तरा से जो आमानी पार्टी के दोरे स्टेंड हैं अमानतुल्ला खान जिनको उन्होंने खुद ही करप्शन के चार्जिस के अंदर सुपर सीट किया था जो वकाफ बोर्ड के चेर्मेन के रूप में अब दुबारा से इनको लगाने के लिए उन्होंने चिट्टी लिख दी और ये अरविंद केजरिवाल के रहे हैं कि उसी को दोबारा लगाया जै जिसको मैंने खुद का था करप्ट है और जिसके खिलाब मैं खुद सीबे की इनकोरी करा रहा हूँ तो ये दोरा स्टेंड जो है हम दिली के करप्ट मेले जिनको आम आनुपार्टी ने सर्टिपिकेट दिया करप्शन का वो अगर वकाब बोर्ट पे बैठेंगे तो हमें अतराज है हमने अपना अतराज दर्ज कराया 600 करोड का है बहुत छोटा गुटाला है अर्विंद केजरिवाल जी की नजर में शैद नहीं आया होगा क्योंकि उनकी नजर में तो लाखों के गुटाले आते हैं करोडों का गुटाला आता नहीं तो धाई साल में गुटाला हुआ है 600 करोड का है भूल गयोंगे अर्विं जायत के लेक्शन में बीजी है तो काफी बीजी है शहरी इसलिए गोटालों के उपर अभी वो चर्चा नहीं कर पा रहे उनकी सरकार में 600 क्रोड रपे का गोटाला हो गया जमीन लोग ले गए सरकार की जमीन बेची गई लेकिन अर्विंद केजरिवाल जी अभी सोई रहे है इसलिए अर्विंद केजरिवाल ने ना कभी स्टेंड लिया है ना कभी जो अपने बच्चों की कसम खा सकता है उससे स्टेंड की कलपना करना भी हमारे ही मूर्खता होगी